जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे, न्यूज़क्लिक पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
नमस्कार, बोल के लब आजाद हैं तेरे, मैं अभिसार शर्मा। राजस्थान संकट ने एक बहुत ही नाटकीय मोड़ लिया है और जो खबरें वहां से उभर कर आ रही हैं वो बहुत ही जबरदस्त हैं। जी हां, मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने कुछ टेप्स जारी किए हैं जिसमें कथित तौर पर पायलट खेमे के कुछ नेता जो हैं वो MODI सरकार के एक मंत्री के साथ पैसों की बात कर रहे हैं। ये तमाम टेप्स इस वक्त जबरदस्त तरीके से वायरल हैं क्योंकि इसमें सीधा लिंक MODI सरकार के एक मंत्री का दिखाई दे रहा है, इसलिए खबर अपने आप में बहुत बड़ी हो जाती है। मैं आपको टेप्स भी सुनाऊंगा, मगर मैं आपको बता दूं, एक अरसे बाद इस मुद्दे पर CONGRESS निहायत ही आक्रामक तेवर में दिखाई दे रहे हैं। खबर यह सामने उभर कर आ रही है कि MODI सरकार के मंत्री Gajendra Singh Shekhawat के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी गई है। BJP से जुड़े एक नेता और बिजनेसमैन Sanjay Jain को गिरफ्तार कर लिया गया है और पायलट खेमे के एक और विधायक Bhanwar Lal Sharma के खिलाफ भी एफआईआर दर्ज कर दी गई है। देखिए, मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, आज जब न्यूज़क्लिक आपको उस ऑडियो टेप के कुछ अंश सुनाएगा तो न्यूज़क्लिक में हम यह दावा नहीं कर रहे हैं कि आवाज किसकी है, नहीं, यह जांच का विषय है। हम यह भी नहीं दावा करेंगे कि इसमें कौन सा नेता MODI सरकार के किस मंत्री से बात कर रहा है। आज हम सिर्फ आपके सामने तथ्य रखेंगे, मगर मैं आपको मीडिया के दोहरे मापदंड की एक मिसाल देना चाहूंगा। यह खबर कल रात को जाके ब्रेक होती है, ऑडियो टेप सामने उभर कर आ जाते हैं, मगर मैंने उस वक्त तमाम न्यूज चैनल्स पर निगाह डाली, किसी ने इस खबर को लेके फ्लैश तक नहीं चलाया, ब्रेकिंग न्यूज तक नहीं चलाई। ऑडियो टेप के अंदर क्या है वो चलाना तो बहुत दूर की बात है। आपके स्क्रीन्स पर इंडिया टीवी किसी और खबर पर था, आज तक किसी और खबर पर था, एबीपी न्यूज किसी और खबर पर था, इंडिया टुडे वो भी इस खबर पर नहीं थे, उन्होंने इसका फ्लैश नहीं चलाया। मैं समझ सकता हूं कि बगैर पुष्टि के कोई खबर नहीं चलाई जानी चाहिए, तो इस लिहाज से मीडिया ने बहुत ही जिम्मेदार भूमिका निभाई। मगर मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि जब विपक्षी पार्टियों की सरकारें होती हैं या विपक्षी पार्टियों की बात होती है तब यह जिम्मेदारी नहीं दिखाई जाती।
मैं आपको ढेरों मिसालें दे सकता हूं। आम आदमी पार्टी के खिलाफ जो स्टिंग ऑपरेशन था उसकी बगैर पुष्टि किए न्यूज चैनल्स ने चला दी। मध्य प्रदेश में भी इसी तरह से CONGRESS के नेताओं की आवाजें चला दी गई थी न्यूज चैनल्स में बगैर पुष्टि किए। बिहार में आज से 5 साल पहले ढेरों ऐसे टेप्स आए थे। उस वक्त जो महागठबंधन था जिसमें नीतीश और लालू साथ थे, ढेरों ऐसे टेप्स चला दिए गए थे। तब मीडिया जो है पुष्टि नहीं करता है। मगर सबसे पहले मैं आपको ये टेप्स में आवाजें सुनाना चाहूंगा। इसमें कई, जिसे कहते हैं ना, हैरत अंगेज बातें की जा रही हैं। सबसे बड़ी बात जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पे है, जो दैनिक भास्कर ने छापा भी है, कि आप पैसे जो हैं वो दिल्ली या श्रीनगर पहुंचा देना। अरे भाई, ये श्रीनगर का क्या लिंक है? क्योंकि अगर विपक्षी पार्टी का कोई भी विधायक, कोई भी नेता और उसके पैसे को श्रीनगर भेजे जाने की बात की होती तो अब तक मीडिया ने या BJP ने उसे सेपरेटिस्ट करार दे दिया होता या देशद्रोही तक बता दिया होता, क्योंकि बात श्रीनगर की है। मुझे लगता है जो लोग ये दावा कर रहे हैं कि Sachin Pilot की जो पत्नी है वो फारूक अब्दुल्ला की बेटी हैं, उमर अब्दुल्ला की बहन है, देखिए इस तरह की बातें हमें नहीं करनी चाहिए जब तक इसकी पुष्टि ना हो। मैं इस तरह की जो गॉसिप है उसके कड़े शब्दों में आलोचना करता हूं। मगर अब मैं आपको सुनाना चाहता हूं उस ऑडियो के कुछ अंश। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि किसकी आवाज है, कौन किससे बात कर रहा है, मगर सिर्फ एक मिसाल के तौर पर आप सुनिए।
हेलो।
हाँ ठीक है साहब, बढ़िया हो, सारी बातचीत हुई, एकदम खुल गया, अब कोई शंका को नहीं।
हाँ अब आप ये है 30 भराओ जी आप।
ठीक है, बात होगी।
हाँ
हाँ हाँ ठीक है।
सरकार तो रहने को नहीं, सारी बर्खास्त करनी पड़ी।
हाँ बात तो ठीक है, बाकी आप है जो एक बार ये सारी संख्या बल और उज्जैन हमने आज ही शुरू जो प्रोग्राम किए वो बता दिया आप।
हेलो।
जी भाई।
हाँ भाई।
हाँ।
So he is going on saying that those people, हमारे साथी जो दिल्ली में बैठे हैं, वो पैसा ले चुके हैं
हाँ, हाँ,
और पहली किस्त पहुंच चुकी है श्रीनगर।
बोल ठीक है, let's not comment on that.
Hello.
हाँ ले बोल। हाँ बोलो।
हाँ अकेला ही हो नहीं?
हैं?
अकेला ही हो नहीं?
हाँ
ठीक है, अब एक टाइम अब 2-3 दिन में संख्या पूरी हो जावे नहीं?
हाँ
30
हाँ
बात संख्या पूरी हो जी अब जल्दी 2-3 दिन में हो जी।
हाँ होना लिए
हो सके के टाइम ही तो लागे को नहीं।
हाँ दो दो हमारी भी बात हो रही है बेटे।
हाँ तो भी परिस्थिति में थारो है जो मैं साहब ने बता दिया, मैं कि साहब कुछ एक दो जन है जो बहुत ज्यादा वो हेजिटेशन कर रहे हैं, तो वो डायरेक्ट है जो उनकी आपसे बात है।
CONGRESS में इसमें कड़े तेवर अपना लिए हैं। उन्होंने सीधा हमला MODI सरकार पर बोल दिया है, क्योंकि यहां पर कथित तौर पर Gajendra Singh Shekhawat की बात की जा रही है, जिन पर अब एफआईआर भी दर्ज कर दिया गया है। सुनिए।
हैं।
भारतीय जनता पार्टी के एक केंद्रीय मंत्री से तथाकथित तरीके से बातचीत कर पैसे का आदान प्रदान हो रहा है और सरकार गिराने की साजिश भी। इसलिए हमारी मांग है कि नंबर 1, प्रथम दृष्टि से राजस्थान की CONGRESS सरकार गिराने की साजिश में शामिल केंद्र सरकार के केंद्रीय कैबिनेट मंत्री श्री गजेंद्र शेखावत के खिलाफ स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप्स SOG द्वारा FIR दर्ज की जाए, पूरी जांच हो और अगर पद का दुरुपयोग कर जांच प्रभावित करने का अंदेशा हो, जैसा प्रथम दृष्टि से प्रतीत होता है, तो वारंट लेकर श्री गजेंद्र शेखावत की फौरन गिरफ्तारी की जाए। नंबर 2, श्री Bhanwar Lal Sharma विधायक व श्री Sanjay Jain भाजपा नेता के खिलाफ भी FIR दर्ज कर बिंदु 1 की तर्ज पर कार्यवाही हो। नंबर 3, पैसे का आदान प्रदान किस प्रकार से हो रहा है, वह यह सारा काला धन किसने मुहैया करवाया, कहां से आया, हवाला से ट्रांसफर कैसे हुआ और किस किस को दिया गया, इसकी संपूर्ण जांच हो। नंबर 4, जांच में यह भी खुलासा हो कि केंद्र सरकार के कौन से प्रभावशाली पदों पर बैठे व्यक्ति, अधिकारी या एजेंसियां राजस्थान की CONGRESS सरकार को गिराने की साजिश कर रहे हैं।
आप जानते हैं सबसे दुख की बात क्या है? जब भी इस तरह की खरीद फरोख्त की बात होती है जहां पर नेता इस बात को भी स्वीकार कर लेता है कि हां मैंने पैसे दिए थे, तब भी अदालतें पूरी तरह से उदासीन होती हैं। मैं आपके सामने Karnataka की मिसाल देना चाहता हूं। उस वक्त ढेरों ऐसे ऑडियो टेप्स सामने उभर कर आए थे जिसमें कथित तौर पर मौजूदा मुख्यमंत्री BS Yediyurappa जो हैं वो पैसे की बात कर रहे थे। मैं आपके सामने उसको लेकर FIR भी दर्ज हुई, उसको लेकर केसेस भी हुए, मगर कुछ नहीं हुआ। मसलन आपके सामने खबर, FIR against BS Yediyurappa, 3 others over audio tape, FIR दर्ज हो चुकी है। अब इस पर गौर कीजिए। We'll make 12 people ministers, give 10 crores, full transcript of Yediyurappa clips. Print की खबर यह दावा कर रही है कि येदियुरप्पा ने इस क्लिप में यह कहा था कि हम न सिर्फ 10 करोड़ हर विधायक को देंगे बल्कि 12 लोगों को मंत्री भी बनाएंगे।
इन तमाम लोगों चीजों को लेकर एफआईआर दर्ज हो चुकी है, इसकी जांच हो रही है, मगर बावजूद इसके न सिर्फ एक चुनी हुई सरकार को तोड़कर बेरहमी से काट के वहां पर BJP की सरकार बन जाती है, बल्कि वो शख्स जो पूरा इस मामले के केंद्र में था उसे मुख्यमंत्री भी बना दिया जाता है। और सबसे खतरनाक बात, आपकी स्क्रीन पर यह एक और खबर, यहां पर येदियुरप्पा यह दावा कर रहे हैं कि इस मामले में सीधे तौर पर उस वक्त BJP के अध्यक्ष AMIT SHAH का दखल था, यानी कि इस पूरे ऑपरेशन को अंजाम दिया था AMIT SHAH ने। यह मेरे शब्द नहीं है, BS Yediyurappa के शब्द हैं। तो ऐसे में आप समझ सकते हैं कि लोकतंत्र इस देश में कितना बड़ा छलावा है। चुनी हुई सरकार उभर कर आती है, उनकी सरकार चल रही होती है, पैसे का लोभ दिया जाता है, बिक जाते हैं ये विधायक। हमने जो इन्हें जनादेश दिया होता है उसके साथ ये लोग विश्वासघात करते हैं, पैसे के लिए इन्हें खरीद लिया जाता है। मुख्यमंत्री पद का जो दावेदार है वो खुद इस बात को स्वीकार करता है कि हां ये मेरी आवाज थी, मगर कुछ नहीं होता। यह अपने आप में सबसे ज्यादा शर्मिंदगी की बात है। आज बोल के लब आजाद है तेरे में मैं तीन सवाल आपके सामने रख रहा हूं। सवाल नंबर एक, और यह सवाल सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से है, क्योंकि प्रधानमंत्री ने राजनीतिक शुचिता की बात की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का वो नारा जो लोगों के दिलों में घर कर बैठा है वो है न खाऊंगा न खाने दूंगा। प्रधानमंत्री, मेरा आपसे सवाल, अब जबकि राजस्थान सरकार ने आपके एक मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी है, आप गजेंद्र सिंह शेखावत पर क्या कार्रवाई करेंगे? क्योंकि यहां पर सीधे तौर पर उनका नाम उभर कर आ रहा है। गजेंद्र सिंह शेखावत का इस वक्त जब मैं कार्यक्रम रिकॉर्ड कर रहा हूं इस पर कोई बयान नहीं आया है। क्या आप उन पर कार्रवाई करेंगे? दूसरा सवाल, यह सवाल CONGRESS के उस पूरे यूथ ब्रिगेड से है जो सालों से CONGRESS में थे, मगर अब उन्होंने पलटी मार ली और BJP की तरफ रुख कर रहे हैं। चाहे Jyotiraditya Scindia जो कि अब राज्यसभा सांसद हैं BJP की तरफ से, या फिर Sachin Pilot की भी लगातार बात की जा रही है। अब मैं आपसे जानना चाहता हूं, क्योंकि जब आप लोगों ने पार्टी छोड़ी थी तब आपने कहा था कि सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं हो सकता। तो पायलट साहब, सिंधिया साहब, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि इस ताजा प्रकरण के बाद सत्य परेशान हुआ है या पराजित हुआ है, बताइए ना। क्योंकि अगर सत्य वो सत्य है जिसका हवाला आप जैसे लोग देते हैं तो साहब ऐसा सत्य आपको ही मुबारक हो। <laughs> ऐसा सत्य आप रखें, अपनी जेब में रखें, देश की जनता से उससे कोई लेना देना नहीं है। तीसरी बात, यह सवाल प्रवर्तन निदेशालय से है, क्योंकि प्रवर्तन निदेशालय जैसे ही कोई ऐसे मुद्दे आते हैं, खासकर विपक्षी पार्टियों को लेकर, वो बहुत ही सक्रिय हो जाते हैं। क्या प्रवर्तन निदेशालय इस मुद्दे पर कार्रवाई करेगा? क्या वो कठोर कदम उठाएगा अब जबकि ढेरों ऑडियो टेप सामने उभर कर आ रहे हैं, या आप इस सरकार के रट्टू तोता बनकर रह जाएंगे?
क्योंकि मैं नहीं भूला, एक जमाने में सुप्रीम कोर्ट ने पिंजरे में बंद तोता कहा था सीबीआई को। अब जबकि एक अरसे से प्रवर्तन निदेशालय ये ईडी जो है विपक्षी दलों को टारगेट कर रहा है, क्या इस मुद्दे पर आप कार्रवाई करेंगे? क्योंकि इन ऑडियो टेप्स में कथित तौर पर उन CONGRESS के नेताओं की आवाज है जो BJP जाना चाह रहे थे पैसे के नाम पर, या फिर कथित तौर पर गजेंद्र सिंह शेखावत की आवाज है। क्या आप कोई कार्रवाई करेंगे? देखिए, हकीकत क्या मैं आपको बताता हूं। हकीकत यह है कि पूरा का पूरा जो ऑपरेशन लोटस है, जिसकी कमान 12 जुलाई की रात से BJP अध्यक्ष JP NADDA ने संभाली थी, वो पूरी तरह से बिखर गई थी। क्योंकि इस मामले में मैं आपको बताना चाहूंगा कि JP NADDA 12 जुलाई की रात जो हैं तीन नेताओं से मुलाकात करते हैं। ये जो मैं खबर आपको दे रहा हूं इंडिया टुडे में छपी इस खबर के बुनियाद पर है कि जब यह खबर सामने आती है कि Ashok Gehlot और Sachin Pilot के बीच में जबरदस्त तनाव है, उसके तुरंत बाद क्या होता है कि इन तीन लोगों को नियुक्त किया जाता है। BJP नेता भूपेंद्र यादव, गजेंद्र सिंह शेखावत और ओम माथुर। इन तमाम लोगों को नियुक्त किया जाता है और उसके बाद इस मामले को आगे बढ़ाया जाता है। मैं आपको यह भी बता दूं कि इस शख्स यानी Vasundhara Raje सिंधिया को उससे दूर रखा जाता है, क्योंकि Vasundhara Raje सिंधिया किसी भी सूरत में Sachin Pilot के BJP में आने के खिलाफ थी। वो इस बात के लिए भी खिलाफ थी कि अगर Sachin Pilot वाकई 30 विधायक तोड़कर आ जाते हैं तो उन्हें बाहर से समर्थन देके BJP सरकार चलाएगी। अगर ऐसा होता तो इस बात की सुगबुगाहट है, और मेरे कई पत्रकार मित्र मुझे बताते हैं कि Vasundhara Raje सिंधिया अपने 40 विधायक तोड़ के वो समर्थन Ashok Gehlot को दे सकती थीं। तो मामला इसलिए पेचीदा हो चला था। बार बार Sachin Pilot कथित तौर पर इस आर्टिकल के मुताबिक Sachin Pilot बार बार यह कह रहे थे कि भाई मैं अगर यह कदम उठाता हूं तो मेरे साथ इंसाफ होना चाहिए। उनकी निगाह कहीं ना कहीं Jyotiraditya Scindia पर थी, क्योंकि उन्हें राज्यसभा सांसद बनाया गया है और Jyotiraditya Scindia के जितने समर्थक विधायक थे जो उनके साथ आए थे उनमें से कई लोगों को मंत्री बना दिया गया था शिवराज सिंह चौहान सरकार में। तो इसी तरह की डील की उम्मीद कहीं ना कहीं Sachin Pilot भी कर रहे थे, मगर उसके बाद जिस तरह के विधायकों के समर्थन की उम्मीद थी वैसा हुआ नहीं, और ऐसे में भारतीय जनता पार्टी ने अपने हाथ जो है इस पूरे ऑपरेशन से पीछे खींच लिए। मगर आज जबकि यह मामला सामने है, सार्वजनिक तौर पर है, तो यह बात स्पष्ट हो गई है कि इसने कई लोगों को एक्सपोज किया है।
इसने न खाऊंगा न खाने दूंगा के फलसफे को एक्सपोज किया है। इसने हमारी एजेंसीज के दोहरे मापदंड को एक्सपोज किया है। इसने हमारे मीडिया चैनल्स, खैर मीडिया चैनल्स तो एक अरसे से उनका पर्दाफाश हो चुका है, उन्हें भी एक्सपोज किया है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि कवरेज को लेकर उनकी क्या सोच है। और दूसरी तरफ जब विपक्षी दल जो होते हैं, जब वो फंसे होते हैं, तब उनकी किस तरह की कवरेज होती है। सबसे दुख की बात यह है कि एक ऐसे वक्त जब देश कोरोना संकट का सामना कर रहा है, हालात बेहतर नहीं हो रहे हैं। अब आपके स्क्रीन पर जो मैं आपको आंकड़ा दिखा रहा हूं, इसके मुताबिक भारत के अंदर कोरोना के जो केसेस हैं वो अब 10 लाख को पार कर चुके हैं। अब आपके सामने मैं ये ग्राफिक दिखाता हूं, आप देख सकते हैं ये भारत का सूरत हाल है। यहां पर कोरोना के मरीज जो हैं उनकी संख्या पहले कम होती है और अब देखिए किस तेजी से लगातार बढ़ रही है। इस सूरत हाल में पहले मध्य प्रदेश में CONGRESS की सरकार को गिराया गया और अब वही जो जुगत है, वही कवायद जो है राजस्थान में चल रही है, जबकि राजस्थान के अंदर Ashok Gehlot सरकार का काम औसत से बेहतर रहा है कोरोना संकट पर काबू पाने को लेकर। उनके भीलवाड़ा मॉडल की खासी तारीफ हुई थी। ऐसे सूरत हाल में अगर सरकार गिर जाए Ashok Gehlot की, तो कितनी बड़ी नाइंसाफी प्रदेश की जनता के साथ होगी। क्या उसके बाद जो अफरा तफरी होगी उसकी जवाबदेही किसकी है? क्या भारतीय जनता पार्टी उस बात की जवाबदेही करेगी? क्या Sachin Pilot इस बात का जवाब देंगे कि इस सूरत हाल में वहां पर आप सरकार को अस्थिर करने की कोशिश कर रहे थे? ये तमाम अहम सवाल हैं। फिर देखिए ये दो आंकड़े, ये दो तस्वीरें, 10 लाख के पार कर चुका है भारत में कोरोना का आंकड़ा, और दूसरी तरफ ये मैप देखिए जिसमें किस तरह से आंकड़ा जो है लगातार बढ़ रहा है। और अब ये देखिए, इसमें आप देखिए कितनी तेजी से संख्या जो है 1 लाख से 10 लाख तक गई, कितनी तेजी से बढ़ रही। यह आशंका जताई जा रही है कि अगस्त तक यह आंकड़ा 20 लाख को पार कर सकता है। अभी यह 10 लाख है, यानी कि अगले एक महीने में इतना जबरदस्त उछाल। क्या देश इसके लिए तैयार है? क्या सरकार का इसमें ध्यान है? क्योंकि सरकार का जो पूरा प्रोपेगेंडा तंत्र है, या तो वो हिंदू मुस्लिम करते रहता है या फिर इस तरह से विपक्ष की सरकारों को अस्थिर करने की कोशिश की जाती रही है। ये तमाम वाजिब सवाल हैं। मेरे इन सवालों से भारतीय जनता पार्टी के समर्थक बुरा ना माने, क्योंकि आप किसी पॉलिटिकल पार्टी के समर्थक हो सकते हैं, मगर आप अंततः इस देश के नागरिक हैं। इस देश की गरीब जनता के प्रति आपका एक दायित्व है, आपकी एक भूमिका है। आप अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षा के चलते उन्हें मसल नहीं सकते भाई, उन्हें कुचल नहीं सकते।
इसलिए मैं बार बार कह रहा हूं कि इस कोरोना संकट में जरूरी यह था कि हमारा चरित्र, अच्छा चरित्र सामने उभर कर आता, मगर हो क्या रहा है? इस संकट के बीचों बीच राजनीतिक अस्थिरता पैदा करने की कोशिश की जा रही है, लोगों में कड़वाहट पैदा करने की कोशिश की जा रही है, और आप और हम जो घरों में बैठकर ये तमाशा देखते हैं, हम उफ तक नहीं करते हैं। दिल ही दिल में हम लोग तालियां बजाते हैं, क्योंकि हमारे अंदर राजनीतिक जहर इस कदर फैल चुका है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे में बस इतना ही। मेरी आप सबसे अपील कि इस कार्यक्रम को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं, इसे लाइक करें, शेयर करें और न्यूज़क्लिक को सब्सक्राइब करें। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।